जय श्री कृष्णा। आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। धार्मिक अनुष्ठान हो या पूजा पाठ, कोई मांगलिक कार्य हो या देवों की आराधना, सभी शुभ कार्यों में हाथ की कलाई पर लाल धागा यानी मौली बांधने की परंपरा है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर मौली यानी कलावा क्यों बांधते हैं? आखिर इसकी क्या वजह है? कलावा यानी रक्षा सूत्र बांधने के वैज्ञानिक और धार्मिक दोनों महत्व हैं। रक्षा सूत्र या मौली बांधना वैदिक परंपरा का हिस्सा है। यज्ञ के दौरान इसे बांधे जाने की परंपरा तो पहले से ही रही है, लेकिन इसको संकल्प सूत्र के साथ ही रक्षा सूत्र के रूप में बांधे जाने की वजह भी है और पौराणिक संबंध भी। ऐसा माना जाता है कि असुरों में दानवीर राजा बलि की अमरता के लिए भगवान वामन ने उनकी कलाई पर रक्षा सूत्र बांधा था। इसे रक्षाबंधन का प्रतीक माना जाता है। देवी लक्ष्मी ने राजा बलि के हाथों में अपने पति की रक्षा के लिए ये बंधन बांधा था। मौली का शाब्दिक अर्थ है सबसे ऊपर। मौली का तात्पर्य सिर से भी है। मौली को कलाई में बांधने के कारण इसे कलावा भी कहते हैं। इसका वैदिक नाम उपमणिबंध भी है। शंकर भगवान के सिर पर चंद्रमा विराजमान है, इसलिए इन्हें चंद्रमौली भी कहा जाता है। कैसी होती है मौली? मौली कच्चे धागे से बनाई जाती है। इसमें मूलतः तीन रंग के धागे होते हैं, लाल, पीला और हरा। लेकिन कभी-कभी ये पांच धागों की भी बनती है, जिसमें नीला और सफ़ेद भी होता है। तीन और पाँच का मतलब कभी त्रिदेव के नाम की तो कभी पंचदेव की। मौली को हाथ की कलाई, गले और कमर में बांधा जाता है। मन्नत के लिए किसी देवी देवता के स्थान पर भी बांधा जाता है। मन्नत पूरी हो जाने पर इसे खोल दिया जाता है। मौली घर में लाई गई नई वस्तु को भी बांधा जाता है और इसे पशुओं को भी बांधा जाता है। मौली बांधने के नियम। पुरुषों और अविवाहित कन्याओं को दाएं हाथ में कलावा बांधना चाहिए। विवाहित स्त्रियों के लिए बाएं हाथ में कलावा बांधने का नियम है। जिस हाथ में कलावा बंधवा रहे हो उसकी मुट्ठी बंधी होनी चाहिए, दूसरा हाथ सिर पर होना चाहिए। मौली कहीं पर भी बांधे, एक बात का हमेशा ध्यान रहे कि इस सूत्र को केवल तीन बार ही लपेटना चाहिए। मौली को कलाई में बांधने पर कलावा या उपमणिबंध कहते हैं। हाथ के मूल में तीन रेखाएं होती हैं जिनको मणिबंध कहते हैं। भाग्य और जीवन रेखा का उद्गम स्थल भी मणिबंध ही है। इन मणिबंधों के नाम शिव, विष्णु और ब्रह्मा हैं। इसी तरह शक्ति, लक्ष्मी और सरस्वती का भी यह साक्षात वास रहता है। जब कलावा का मंत्र रक्षा हेतु पढ़कर कलाई में बांधते हैं तो ये तीन धागों का सूत्र त्रिदेवों और त्रिशक्तियों को समर्पित हो जाता है, जिससे रक्षा सूत्र धारण करने वाले प्राणी की सब प्रकार से रक्षा होती है।
क्या कहते हैं शास्त्र? शास्त्रों का ऐसा मत है कि मौली बांधने से त्रिदेव, ब्रह्मा, विष्णु, महेश और तीन देवियाँ लक्ष्मी, पार्वती और सरस्वती की कृपा प्राप्त होती है। मौली का चिकित्सीय पक्ष, कलाई, पैर, कमर और गले में मौली बांधने के चिकित्सीय लाभ भी हैं। शरीर विज्ञान के अनुसार इससे त्रिदोष यानी वात, पित्त और कफ का संतुलन बना रहता है। Blood pressure, heart attack, diabetes और लकवा जैसे रोगों से बचाने के लिए मौली बांधना हितकर बताया गया है। उम्मीद करती हूँ कि मेरा यह वीडियो आप लोगों के लिए उपयोगी होगा। अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ उसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय श्री कृष्णा।